चित तयत गंभीरता और जिनका चित गंभीर है चंचल नहीं चित एकागर रहता है चित को एकागर करना बहुत बड़ी तपश्या है और जिसका चित बस में है वह विक्ती कभी भी जीवन में अशांत नहीं होता है इसलिए चित को वस में रखें चित तयत गंभीरता आचारे सुचिता है राम तुम्हारा आचरण बहुत पवित्र है आचार विचार इतने सुद्ध हैं आपके इसलिए तुम भगवान कहे जाते हो आचारी सुचता आचार विचार सुद्ध होने का मतलब क्या है भोजन भी कीजिये तो हाथ धोकर कीजिये और धुले भी चम्मस से साफ चम्मस से घी निका लिए आप भोजन खा रहे हो जूटे अंगली से घी निकालते हो ये आचार की पवित्रता नहीं और खा रहे हो साथ में भोजन अपने आप सभी रोटिया छू रहे हो ये पवित्रता खो गई कितनी महलाएं बनाती भी और साथ में खाती भी एसा भी कल्यूग में प्रारंब हो चुका है दमा दम मस्त कलंदर सुनीता देवी का पहला नमबर बनाना साथ में मत खाना खाना हो चेक करना हो चेकिंग की जाती है अलग कटोरी में ले करके अलग मेट करके टेस्ट चेक करिए उसके बाद हाँ धोकर कुल्ला करके फिर बनाना सुरू करिए बनाना और खाना साथ में नहीं जिसके घर में जाड़ू बहरू सफाई से लगता नहीं वाचार विचार सुद्ध नहीं कपड़े भी साफ सुथरे पहनो नम्र निवेदन है कि अपनी गाड़ी को भी साफ रखा करो और जूते चपल भी साफ करो दातों को भी साफ करो अपने बच्चों को भी नहला धुला कर साफ रखो और बच्चों की हर दो घंटे में छोटे बच्चों की नाक भी साफ करो कितने बच्चे माता पिता लापरवा है और नाक की रबड़ी बनाते रहते माता पीता खोष होते बहुते और कितने माता पीता भी बड़ी विचित्र है बच्चे की नाक पॉँचकर अपने साड़ि में लगा लेते और कभी उनके घर हम पहुँचे तो उसी साड़ि से मेरे पेर पहुँच देते हैं कि थोड़ा माल आप भी ले जाओ मारा जा इस साड़ी में मत पहुचिए साड़ी को साफ सुथरा रखे खान पान भी शुद्धो मांस मचली अंडा मुर्गा कुकरी बकरी कुतिया ये सम मत खाई दाल चावल हरी सबजी रोटी खाई इससे अच्छा कोई भोजन नहीं है और सबजी को ठीक से अमनिया कीजिए पत्ता को भी के अंदर भी कीडे बैठते हैं उसको खोल के देखें भिंडी के अंदर कीड़ा, आलू के अंदर कीड़ा टमाटर के अंदर कीड़ा रहता है काजू के अंदर कीड़ा रहता है ये कीड़े बड़े मज़ेदार अंदर ही पैदा होते हैं अंदर अंदर खाते काते उपर छेंद करते हैं फिर ऑक्सिजन लेते रहते हैं अंदर बैठे रहते हैं जल्दवाजी में तुम सबजी बनाओगे बहुत सारे कीड़े कट जाएंगे पक जाएंगे दाल को भी शाप कीजिए देखिए उसमें गिट्टी मिट्टी कीड़े तो नहीं है गेहों भी साफ करिए साफ करके पिसाईए और गेहों को सुरच्छित रखिए सर नमी जगे में मत रखिए अन्यता उसमें कीड़े पैदा होंगे घुन पैदा होंगे अंदर होता छोटा कीड़ा शिर की बालों को साफ रखिए उसमें जुएं पैदा होते हैं और शिर में काटते हैं ते एक महिला दूसरी महिला के शिर के बालों के भीतर के जुए ढोड़ करके अपने अंगुठे के नाकुन पर रख रख कर मारती है इधर भी ऐसा करते हैं आई ये सब जगे बिठा है उस्षे पाप लगता जीव पर दया कैसे हो उसको समा लो शाहे बंदगी बोलो जैसी आराम बोलो बहुत बहुत धन्यवाद है घर के बीश्तर भी साफ सुथरा रख जिस चादर पर सोते हो बिछा करके उसको कम से कम तीन दिन में एक बार धो डालो साबन से नहीं तो पानी से सही दूसरी चादर बिछा दो डबल चादर रखा करो तो मन में सोचो चादर मिल जाएगी और जिस विश्तर पर दिन में जरूरत नहीं उसको उठा कर रख दीजी अलग साइट में जरूरत है तो ही बिछा रखी आचारे सुचिता जिसका आचरण पवित्र है आचार बिचार सुध है यह राम का गुण है और ऐसा जिसका पवित्र होता है आचार बिचार वह विक्ति राम का भक्त कहलाता है गुणे रख शिकता नए ने गुणों को नई नई कलाओं को सीखने में रुची होना चाहिए ऐसा गुण हो आपके अंदर कि नया सीखूं अच्छा सीखूं सीखने की विच्छारप, गुणे रशिकता, सास्त्रे सु विज्यात्रता और सास्त्रों का अध्यन करने का ज्यान प्राप्त करने का भी अपना भाव होना चाहिए हमारे देश में स्वध्या धेरे धेरे शमाप्त होता जा रहा है यदि आप रामयन पढ़ोगे तो आपकी परिवार में बहुत सांती आईगे यदि आप कबीर की दोहे पढ़ोगे तो आपका मन कंट्रोल रहेगा और यदि आप विदुर नीती चाणक की नीती पढ़ोगे तो आपको ढग नहीं पाहेंगे लोग जल्दी और यदि आप स्रीमद भगवत कीता की पढ़ोगे तो आप भरष्ट नहीं हो पाऊगे चरित्रवान बन जाओगे और यदि आप प्रवचन सुनोगे तो आपकी जिन्दगी में बहुत आनन्द और सांती की प्रवचन सुनना चाहिए इसमें ऐसे कितने लोग हैं जिनोंने मोबाइल की यूटूब में भी प्रवचन सुना है मेरा हाँ तुठाओ मोबाइल के यूटूब में सुनते हैं अब सुनते हो तो एक चीज और बता देता हूँ उसे सब्सक्राइब भी कीजी स्वाध्धाय करो रामयान कि पाँच चौपाई रोज पढ़ो कबीर के दोहे पाँच पढ़ो शिरीमत भगवत कीता के पाँच स्लोकों के अर्थ पढ़ो इस लोग पढ़ नहीं पाते हो गए कितने लोगों को संस्क्रत पढ़ना नहीं आता तो उसका आर्थ पढ़ो और गीता को पढ़ोगे तो वहाँ एक बात तुम बहुत पाऊगे उसमें बार बार क्रोध के बारे में बताए गया गीता में क्रोध के बारे में बहुत पताई गया मैं सौचता था ये क्रोध पर इतना क्यूं कहा गया तो मेरे मन में विचार आया कि क्रोध बहुत खतरनाग चीज है इसलिए क्रोध को कंट्रोल करने के लिए कहा गया बीतराग भे क्रोधा इस्थिद्धी मनुवच्चति काम क्रोधोद भों बेगम सह युक्ता सा सुखी नरा बारंबार कामा क्रोधा तथा लोभा बारंबार वही बाता रहे यलग-लग इस लोग के टुकले बता रहों पूरा इस लोग बोलनेक टाइम नहीं क्रोधा पारिश्य में यवचा क्रोध करने वाले को क्रिश्न नहीं राच्छस कहा रहे कि क्रोध तुमको राच्छस बनाता है और क्रोधी को सहयोग देने वाला भी कोई नहीं मिलता है अकेला पड़ जाता है घर में बुढ़ापे में तुम चाहते हो कि तुमारी सेवा अच्छी हो बस दो तीन काम कर लेना बहु बेटे का विरोध न करो और उन पे क्रोध न करो प्रवचन सुनते रहो कभी कभी घर वालों को धन्यवाद देते रहो नेंद लगे तो सोते रहो जग जाओ तो कुछ ज्यान की बाते पढ़ते रहो जो हाथों से काम हो सकता उसको करते रहो और ज्यादा प्लानिंग में मत पड़ो कि अब मेरा वक्त खतम हो गया है अब सरकार बदल गई है इनको करने दो अपना नंद से रहो उसी में बस